जी अस्वाम्यकूम गाईज तो हाजिरों में आपके साथ एक नहीं वीडियो लेकर और आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहता हूं जिसका नाम है बीजीयम मोटर स्पोर्स तो गाईज जैसे के आपका कफ सारे लोगों ने कमेंट किया था कि मतलब इसकी गाड़ी के ब बारे में मतलब बता सकूँ आपको तो मैं आज इसी परफस के तहत में वीडियो बना रहा हूं तो कांड़ी इस वीडियो को एंग तक देखेगा और जो लोग मेरे चैनल पर न्यू है कांड़ी वो इसको सबस्क्राइब करें और इस चैनल को फुर्द शेयर भी करें ठीक ह पहले मैंने इसके पेंट प्रोडक्शन के ओपर बात करनी थी बैसिकली मैं आपको बताना चाहरा था जो इसका पेंट है बेसिकली अगर आप इसको एजिली जज कर पाएं तो यह आप आइडिया लगा सकते हैं कि यह पेंट बैसिकली किस कॉलेटेगा एक्शली जो पेंट पेंट कॉलेटी यह वो इसको ऐसे एन्हांस किया गया है बिसीकिली इसको हम प्रक्रियोंट प्रेंग नहीं कह सकते हैं लेकिन मेने इसको यह पर्संटार गांपर चेरी कर दो कुछ दूंगा आप सो सकते हैं शप्रमाने कुर्ट सब्सक्राइं रबाइब किसे पेंट करव और ये इस सच इतना कोई मतला मुश्किल काम नहीं है आप खुछ से भी डिजाइन कर सकते हैं पेंट अपनी मर्जी का पेंट कलर पेंट जॉब ले सकते हैं ताकि आप खुछ से अपने माइंडसेट को क्लेर रखकर एक अच्छी गाड़ी को टोन अप कर सकते हैं अच्छा तो में चीज यही थी कि मैं आपको पेंट प्रोडक्शन के बार बताओं लेकिन मैं आपको और चीज बताओं अगर आप पेंट क्वालिटी की तरफ जाना चाहें तो आप कोशिश करें कि गाड़ी को कभी भी वर्कशॉप में सिंपल पेंट प्रेशर पेंट गैस पेंट मत करवाएं इसको हमेशा भटी से किसी भटी से किसी अची शॉप से और ऐसे स्टीम शॉप से मतलब पेंट करवाएं जहां पर आपको पेंट बूत अवेलिबल हो जहां पर आप एक अच्छी पेंट जॉब कर आ सकें ठीक है और फ़रदर मैं आपको बताना बताता किसी पेंट जॉब है इसको काफ सारी सिरीज के अंदर मतलब प्रॉसेस किया गया आपको पता है कि जैसे गाड़ी को पहले सबसे पहले पूरी इसकी बौडी और इसका फ्रेम को जीरो तक लेकर आया जाता है यानि इसको बिलकुल चीजा जाता है उसके बाद इसको सेक्शन वे different सेटिंग्स में different process और different phases को लहां में लेकर इसको बनाए गया अचा मिसको बताना चाहरा था कि जैसे कि इसके तो इसको यह कह सकता हूं कि यह आपको एकदम जैनियन बेस्ट पुटीन और के साथ जैनियन पेंट के फील प्रोवाइड करता है तो इसकी खासियत यह थी मौडिफाय करने की कि मैं चाहता था कि इस गाड़ी को मैं एक जैनियन कस्टम पेंट प्रोडक्शन के साथ लेकर आओं मतलब मैं ऐस सच उस तरह का पेंट नहीं चाहता था कि मतलब एक गाड़ी पर पेंट हुआ है अल्रेड़ी उसी के ओपर मैंने प्री अप्लाइड पुटीन लगवा दी है उसके बाद मैंने फर्दर उसके पर पेंट करवाया और पे इस ताइम सिंगल पेंट पुटीन होती है जो के अपलाए की जाती है जो के एक प्रोसेस के लिए चाहिए होती है सिरफ वही पुटीन इस पर अपलाए की गई है जो कि आप एक नॉमली फैक्ट्री मेड पेंट की सिचेशन भी कह सकते हैं यानि सिंपल कहते हैं कि एक सिंग मुझे जो cost पड़ी है वो around 95,000 है ठीक है जिसके अंदर इसके start one day one से लेकर day end तक जो basic है वो इसके अंदर मुझूद है ठीक है फर्दर में आपको इसके engine bay के अंदर का भी paint दिखा देंगे जो engine bay का paint है वो भी same as it is इसी paint job quality में तो guys देखें आप ये इसके अंदर के paint आप देख सकते हैं और ये आप ऐसे देखेंगे ये बिल्कुल zero made यानि zero condition और zero point of view से हम इसको बता रहा चाहरे हैं कि मतलब इसको एक zero condition में लाकर इसको paint किया गया इवन कि आप इसके engine bay यानि जिसको महुदा भ कि according आपको idea हो जाएगा कि मतलब ये zero paint quality और बिल्कुल miners में लेकर जाकर इसको paint किया गया है ठीक है तो ये थी गाड़ी की paint की बात और आपको इसकी further cost के बारे में बता दिया है मैंने के 95,000 इस पर around almost cost आई है जिसके अंदर इसके bumpers include हैं इसके side skirts include हैं और back bumper from bumper include हैं जो कि almost आपने देखा कि customized हैं जो के थोड़े से modified में modified किये हुएं ठीक है तो इसको मैंने एक beautiful look देने के लिए मैंने इसको कस्तमाइज किया है और इसके अंदर अंदर भाहिर से इसको all-in-all इसको मैंने metallic paint किया गया है ठीक है जिसको red pearl, red wine और civic x के जितने colors के नाम दिये जा सकते है carnelian red इसका नाम दिये जा सकते है तो इस तरह का यह paint है basic लिए ठीक है आप इस paint के बारे में मजीद information लेना चाहें तो आप मुझसे पोच सकते हैं और यह paint job मैंने मैं खुद मुलतान में अपने शहर में और अपने ही मारूफ तरी painter से करवाई है जो के मेरी अपनी workshop में मुझूद होते हैं ठीक है तो आज आज के लिए इतना ही इस paint job के लिए ताके आपको idea हो गाड़ी के paint process के बारे में थैंक यू तो मिलते हैं अगली वीडियो में till then take care अलाफस्